Hello guys, welcome to my clever books. तो जैसा कि मैंने कल आप लोग को एक टॉपिक बताया था जो जिसका नाम था ब्रिटिश इंडिया में भू राजस्व व्यवस्था, और इस टॉपिक में मैंने आज मॉर्निंग में दिए थे तीन क्वेश्चन। तो ये जो तीन क्वेश्चन है, ये वीडियो हिंदी मीडियम वालों के लिए है और इसमें मैंने हिंदी में आंसर बताया है कि कैसा आपका आंसर हो सकता है। ये वेरी भी कर सकता है, आप कुछ और पॉइंट भी इंक्लूड कर सकते हैं, पर जो मैंने बताया है काइंड ऑफ that <coughs> sorry आपको लिखना है। तो ये है ब्रिटिश इंडिया में भू राजस्व व्यवस्था। पहला जो अगर क्वेश्चन आया तीन नंबर में जमींदारी व्यवस्था के बारे में, तो पहले मैं आपको समझा देती हूँ कि जमींदारी व्यवस्था आखिर थी क्या। क्या हुआ था जब ब्रिटिशर्स आए थे तो 1793 में ये हालांकि आई ये व्यवस्था, तब तक जो ब्रिटिशर्स थे वो बहुत अच्छे तरीके से अपने पैर नहीं जमा पाए थे इंडिया में, लेकिन जो मेजर एरिया है, स्पेशली जो बंगाल का एरिया है और बंगाल जो बिहार और उड़ीसा को भी इंक्लूड करता था उस टाइम पे, उस एरिए में लगान जो है या कर जो है वो वसूल करती थी ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी। तो जो ब्रिटिश कंपनी थी वो ऐसा तरीका ढूंढना चाह रहे थे जिससे ज़्यादा से ज़्यादा कर उनको मिले, क्योंकि जो मेन सोर्स ऑफ इनकम था उस टाइम पे कर ही था। तो जब कॉर्नवालिस आए तो जब उनके पहले कोई प्रॉपर लगान व्यवस्था नहीं थी, जो कर था वो बहुत कम अमाउंट में जाता था कंपनी के पास, तो इसीलिए कॉर्नवालिस आए और फिर 1793 में इन्होंने एक नई प्रथा चालू की जिसको कहा जाता है जमींदारी व्यवस्था। तो जमींदारी व्यवस्था जो है वो उसमें जमींदारों को अधिकार दिए गए थे, भूमि का अधिकार भी जमींदारों के पास था और जो कर वसूली का अधिकार है वो भी जमींदारों के पास था। और इसमें जो किसान थे उस उनकी काफ़ी हालत इसमें ख़राब हो जाती थी क्योंकि ज़मींदार उनसे मनमानी मनमानी रकम वसूलते थे। और उसका बंटवारा किस तरीके से होता था, जो पूरा लगान है उसको 11 भागों में विभाजित किया जाता था। 11 में से एक भाग जो है वो ज़मींदार को मिलता था और बाकी जो 10 भाग है वो मिलते थे ब्रिटिश जो कंपनी है उसको। फिर उसके बाद इसमें इसको एक और चीज़ कहा जाता है, इसको स्थायी बंदोबस्त भी कहा जाता है या इस्तिमरारी बंदोबस्त भी कहा जाता है। अब आपका आंसर क्या हो सकता है ये मैं आपको पढ़ देती हूँ। यह ब्रिटिश ईस्ट इंडिया की एक लगान व्यवस्था थी, ब्रिटिश सॉरी यह ब्रिटिश इंडिया की एक लगान व्यवस्था थी जिसको कॉर्नवालिस ने 1793 में बंगाल, बिहार और उड़ीसा के प्रोविंसेस में लागू किया तथा जमींदारों को भूमि तथा कर वसूली का अधिकार दिया या प्रदान किया। जो भी आपकी हिंदी बहुत अच्छी होगी तो आप थोड़ा उसको सेंटेंस को और बेटर तरीके से लिख सकते हैं। इसमें आप चाहे तो एक और चीज इंक्लूड कर सकते हैं कि इसे स्थायी बंदोबस्त या इस्तिमरारी बंदोबस्त भी कहा जाता है या कहा जाता था। ये पॉइंट अगर आपको याद रहता है तो बहुत अच्छी बात है, पर जितना ये लिखा हुआ है ऊपर ये काफी है। नेक्स्ट है रैयतवाड़ी व्यवस्था। अब रैयतवाड़ी व्यवस्था जो है ये भी एक इम्पॉर्टेंट लगान व्यवस्था है। रैयत का मतलब क्या होता है? किसान।
रैयत मतलब होता है किसान। ये लाई थी थॉमस मुनरो ने 1820 में। अब यहाँ पर क्या हुआ था, पहले जो है जमींदार थे बीच में, लेकिन फिर बाद में जब ये व्यवस्था आई तो इसमें जो लगान है वो सीधे किसानों से वसूल किया जाने लगा। अब किसानों से वसूल करते थे मतलब जो भूमि का अधिकार है वो किसके पास होगा, किसानों के पास। अब इस व्यवस्था में इसको लागू किया था बन, बन, सॉरी मद्रास, बॉम्बे, असम और कुर्ग जो है प्रोविंसेस, वहां पर लागू किया गया था। अब इस व्यवस्था में जो भूमि, जो जो ड्राई लैंड्स होते हैं जहां पर सिंचाई नहीं होती है अच्छे तरीके से, वहां सिर्फ पचास प्रतिशत वसूला जाएगा और जो सिंचित भूमि होगी वहां से साठ प्रतिशत कर वसूला जाएगा। मतलब जितनी उनकी उपज है, अगर उन्होंने मान लीजिए कि दस किलो कोई चीज उगाई है तो अगर उनके पास सूखी भूमि है तो उनको पाँच किलो लगान के रूप में देना पड़ेगा, अगर उनके पास सिंचित भूमि है तो उनको छह किलो जो है वो लगान के रूप में देना पड़ेगा और बाकी बचे चार किलो या फिर पाँच किलो जब वो कर अदा करते हैं तो वो उनके होंगे। तो यहाँ पर क्या इंपॉर्टेंट चीज है कि सीधे किसानों से कर वसूला जाता था। अब मैं आपको पढ़ देती कि आपका आंसर कैसा हो सकता है। ठीक है, मेरी हिंदी बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं है जो राइटिंग वाली है, तो अगर इसमें कहीं आप सुधार कर सकते हैं तो कर लीजिए, पर जो फैक्ट मैंने मेंशन किए उस उन पर आपको ध्यान रखना है। यह ब्रिटिश इंडिया की एक लगान व्यवस्था थी जिसमें जिसे थॉमस मुनरो ने 1820 में मद्रास, बॉम्बे, असम और कुर्ग प्रोविंसेस में लागू किया गया था तथा इसके अंतर्गत सीधे किसानों से कर वसूली की जाती थी। ठीक है, अब यहाँ पर एक जो फैक्ट मैंने दिया हुआ है, डॉट लगा के, बुलेट लगा के जो फैक्ट दिया है, जो सूखी भूमि है वहां से 50 प्रतिशत तथा सिंचित भूमि से 60 प्रतिशत कर वसूला जाता। तो ये अगर आप चाहे तो इंक्लूड कर सकते हैं, ना चाहे तो भी कोई दिक्कत नहीं है। नेक्स्ट है महालवाड़ी व्यवस्था। महालवाड़ी व्यवस्था जो है उसको लाया गया था विलियम बेंटिक के टाइम पे 1833 में। अब ये जो है इस व्यवस्था में जो कुछ एरिया जो है वो जमींदारी के भी इंक्लूडेड थे और कुछ रैयतवाड़ी के भी इंक्लूडेड थे। मेनली कहाँ कहाँ पर लाया गया था ये? आ, ये जो है आ, ये कुर्ग नहीं है यहाँ पर, ठीक है, ये मध्य प्रोविंसेस में, उत्तर पश्चिम प्रोविंस में और आगरा प्रोविंस में लाया गया था। और भूमि को जो है वो महाल्स में डिवाइड किया गया था। महाल एक यूनिट होती थी, महाल या तो एक गांव इंक्लूड कर सकता था या एक से ज्यादा गांव उसमें इंक्लूड किए जाते थे महाल में। और इसमें क्या खास बात होती थी कि जो ओनरशिप है वो किसके पास रहती थी, यानी कि जो मालिकाना हक है वो किसानों के पास ही रहते थे, भूमि के अधिकार किसानों के पास ही होते थे। और इम्पोर्टेंट बात यह है यहाँ पर कि जो महल है वहां पर विलेज कमेटी बनाई जाती थी। जो विलेज कमेटी होती थी वो ही, जैसे मैंने यहाँ लिखा, ग्राम समिति कर जमा करने के लिए उत्तरदायी होती थी। अब मैं इसको एक बार पढ़ देती हूँ, आप इसको ध्यान रख लें। तो यहाँ पर कुर्ग नहीं है, ये यह ब्रिटिश इंडिया की एक लगान व्यवस्था थी जिसे विलियम बेंटिक के समय 1833 में मध्य उत्तर पश्चिम तथा आगरा प्रोविंसेस में लागू किया गया था और भूमि को महाल में विभाजित किया गया, जिसमें किसानों के पास भूमि अधिकार थे। अब इस व्यवस्था में ग्राम समिति कर जमा करने के लिए उत्तरदायी होती थी, ठीक है। ये एक स्टैंडर्ड आंसर हो सकता है। If you are satisfied with this video तो आप लाइक कर सकते हैं, आपके सजेशंस जो है वो कमेंट सेक्शन में आप बता सकते हैं और uh, मैं ट्राई करूंगी कि मैं और बेटर आपको आंसर्स प्रोवाइड कर सकूं। एज uh, मेरा हिंदी मीडियम नहीं है तो थोड़ी बहुत अगर गलतियां होती है तो उसको इग्नोर नहीं करना, मुझे आप मेंशन कर सकते हो कमेंट सेक्शन में, मैं उसको बिल्कुल सुधारूंगी। चलिए ये वीडियो खत्म होते हैं यहाँ पर and thank you for watching.